औरंगाबाद बिहार से ये हथेली आई है। 28 वर्षीय जातिका है और पीसीएस की तैयारी कर रही हैं। आईएएस पढ़ने वाले बच्चे और पीसीएस की एग्ज़ाम देने वाले बच्चे इस वीडियो को ध्यान से देखिए। जो सबसे ख़ास ज़रूरी चीज़ होती है हथेली में और जो हमें आईएएस जैसी महान परीक्षाओं में आगे निकाल देती है, बहुत तगड़ा कंपटीशन होता है। तो सबसे पहले जो होना चाहिए एक बहुत अच्छी लक लाइन, जिसका संबंध गुरु और चंद्र से हो जाए तो फिर क्या कहना। ये दोनों प्लेनेट गुरु और चंद चंद्रमा, जिसका एक महान योग गज केसरी योग भी बनता है, ये व्यक्ति को हाथी के मस्तक, बड़ा मस्तक है तो बड़ी विद्या आएगी, तो हाथी के मस्तक जैसा विद्या प्रदान करती है कि उस वैसी विद्या उतने बड़े मस्तक में जो समा सकती है वह उतना योग ये हथेली देती है। तो सबसे पहले एक लक लाइन होना चाहिए। आइए ढूंढ लेते हैं हाथ में। ये है लक लाइन इनकी, यहाँ से चली है चंद्रमा से, ये तो बहुत अच्छा योग है। और यहाँ पे एक ब्लॉक भी बना है, तो अगर ब्लॉक से उठ के चलती है तो बहुत अच्छी लाइन है। ये यहाँ से गई है शनि पर्वत तक बिल्कुल पहुँच रही है। और क्या वो गुरु के आसपास पहुँच रही है, क्या उसके अंदर से कोई ऑफ शूट निकल रहे हैं? तो ये शनि पर्वत तक तो पहुँच गई है। अब इसके आगे यहाँ पर जाकर ये एक एंड हो गई है और यहीं पे अगर आप देखेंगे तो कि एक यहाँ पे यव भी बना लिया है। अब ये प्रोग्रेस आगे नहीं जा पा रही है। ज़्यादा अच्छा होता कि यही लाइन घूमकर गुरु के पर्वत तक यदि पहुँच जाए किसी हथेली में तो ये बहुत अच्छा योग बना देती है आईएएस का। तो लाइन तो है इनके हाथ में, लक की लाइन है, और जो शनि पर्वत पर जाकर थोड़ा थोड़ा सा पहले शनि पर्वत के धूमिल हो रही है। और भी जो चीज़ इस लक लाइन में दिख रही है, ये लाइन, ये लक लाइन फट गई है, देखिए यहाँ से, और आगे तक चली है, फिर आगे ठीक होके चलती है और आगे तक जाती है। अब इनकी उम्र जो है 28, तो हम 28 के आसपास देख लें तो जी हाँ, इसके अंदर दिखता है ये यहाँ पे थोड़ा सा डबल डबल हो गया है और एक यव सा पड़ गया है लाइन में। तो 28 साल हैं और अभी कंपटीशन की एग्ज़ाम तैयारी कर रही हैं। तो अब यहाँ पे ये व्यवधान आएगा। अब ये व्यवधान क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ से राहु की रेखा, आप देखिए ये राहु की रेखा जो यहाँ पर काफ़ी तीव्र है, मंगल की गतिविधियाँ यहाँ बहुत तगड़ी जा रही है। ये सब योग इनके कट गए हैं। 28 वर्ष के आसपास यहाँ भी दिखा रहा है कि यहाँ भी लाइन कट रही है और जीवन की रेखा पे योग भी पड़ रहे हैं। तैयारी कर रही है, अगर ये जाति का तैयारी कर रही हैं और लक लाइन बता रही है कि योग बने हुए हैं, इसमें थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा। दूसरी पिक्चर लेते हैं, सूर्य को पर्वत को समझते हैं। अधिकारी बनना है, भारत सरकार शासन वाली सेवा में जाना है तो सूर्य का पर्वत अच्छा होना ही चाहिए। तो उंगली देख लीजिए, बिल्कुल सीधी है और फिर ऊपर जाकर थोड़ा सा घूम गई है। मान सम्मान पाने की उत्कंठा बहुत होती है ऐसे लोगों में। ऊपर का पूर्वा खुल गया है। किसके कारण? राहु के कारण। क्या इनकी सूर्य रेखा है? जी हाँ, सूर्य रेखा बहुत अच्छी बनी हुई है। ये देखिए यहाँ पे भी है और यहाँ तक पहुँच गई है। और भी एक सूर्य रेखा है जो यहाँ से यहाँ तक आ रही है, राहु के क्षेत्र तक आ रही है। ये वाली जो पहली रेखा मैंने बनाई, ये आगे आकर ये टच कर रही है जीवन की रेखा को। ये बहुत लंबी सूर्य रेखा है। ऐसे अगर सूर्य रेखा हार्ट लाइन तक टच कर जाए, यहाँ से यहाँ तक टच कर जाए, तो भी व्यक्ति अधिकारी बनता है। और थोड़ा सा अगर पार हो जाती है तो प्रबल योग बन जाते हैं। तो योग बन गए हैं इनके हाथ में, शासन की जो सेवा है करने का मौका मिलेगा। सूर्य पे अच्छी लाइनें बनी हुई हैं, योगकारी लाइनें बनी हैं, लंबी लाइनें हैं और यहाँ तक जीवन रेखा तक पहुँच रही है। अब इसमें कुछ कमी है, वो थोड़ा सा एक बार और मैं फोकस करता हूँ। यहाँ से दो रेखाएँ देखिए राहु की, यहाँ से निकली है और यहाँ होते हुए ये सूर्य की समस्त रेखाओं को काट दिया है। राहु की रेखा ने यहाँ पर योगों का सत्यानाश किया है। लक लाइन तो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पे भी कटी है, क्योंकि काफ़ी राहु की रेखा काफ़ी है, यहाँ है। ये करीब इनको लगातार पचास बावन बावन साल तक लगा रहे, लगी हुई हैं। सूर्य के पर्वत की जो बेस है वो थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है। क्या राहु की मार सूर्य की उंगली तक पहुँच गई है? जी नहीं। लेकिन इस लाइन का टूट जाना ये बताता है कि राहु की जो रेखा यहाँ से चली है तो सूर्य पे नुकसान किया हुआ है। तो सूर्य की पूजा तो करनी ही पड़ेगी। और यहाँ पर इस प्रकार का जो एक देखिए हल्का इम्प्रेशन आ रहा है, अभी इम्प्रेशन डार्क होगा और यहाँ पर एक वाइट स्पॉट बन गया है। सीधी बात है कि राहु ने सूर्य का ग्रहण किया है। ये मित्रों देखने का एक हस्तरेखा जो सीख रहे हैं उसमें भी समझिए कि जब भी राहु पीड़ित करते हैं सूर्य को तो आप देखेंगे इन पोरों पे इस प्रकार हॉरिजॉन्टल लाइन बन जाना, यानी कि वो पर्वत राहु के प्रभाव में आ गया। तीसरा पॉइंट I A S P C S के लिए बुध की उंगली को देखा जाता है। ये क्या क्यों देखा जाता है? बुध की उंगली को इसलिए देखा जाता है कि बुध ही वो देवता हैं जो हमें स्पर्धा में पास कराएंगे।
मित्रों समझिए, स्पर्धा में सभी लोग जंगी जहाज जैसी बुद्धि लेकर आते हैं और हमें उनसे भिड़ना पड़ता है। तो कंपटीशन में निकालने वाले बुध होते हैं और गुरु होते हैं, ये कंपटीशन में हमें आगे कर देते हैं। उंगली लगभग यहाँ तक पूर्वे तक पहुँच रही है, थोड़ी छोटी हो रही है। जातिका से अनुरोध करूँगा अंगूठे का नाखून यहाँ तक बढ़ा ले ताकि ये पूर्वे के ऊपर तक पहुँच जाए। तो 25 परसेंट तीस परसेंट तो नाखून बढ़ाने से ही पावर मिल जाएगा उंगली में। नीचे की तरफ देखते हैं तो पहला पोरवा जो बुध का है, जी हाँ, यहाँ पे राहु आ चुके हैं, ये बन गए हैं या पहली लाइन में। पहली लाइन में बनेंगे तो नकारात्मक जो चीज़ें हैं वो नीचे उतरेगी ही उतरेगी। साइड में भी थोड़ा सा रस्टिंग मुझे लग रही है, जो मिड लाइन होती है नोट्स के बीच में वो डिस्टर्ब है। इसका पर्वत देखिए, पर्वत तो अच्छा बना हुआ है, बोलचाल भी अच्छी है, हीलिंग लाइंस अच्छी बनी है। देखिए ये लाइन अगर हाथ में है तो व्यक्ति को तरक्की मिलेगी ही मिलेगी। यहाँ पे एक ट्रायंगल भी जनरेट हो रहा है। ये लाइन है तो तरक्की तो मिलेगी मिलेगी। ये बहुत अच्छे योग बनाती है व्यक्ति के। अब अगर हम उपाय लेते हैं जल्दी हो जाता है। ये लाइन इंडिकेट करती है कि व्यक्ति को योग बुध का मिलेगा। मैरिज की लाइन ठीक है। अब जो बुध का जो बेस है वो देखिए यहाँ पे गड़बड़ हो गया है। ये लाइन इसमें से कुछ ऊपर कट के निकल गई है, एक ऐसी जा रही है और इस बेस जो लाइन होता है ये गड़बड़ हो गया है। तो बुध को भी ठीक करना है, थोड़ी सी रस्टिंग बुध में भी है। आउटर मंगल, जब व्यक्ति अधिकारी बनेगा तो क्या होगा? व्यक्ति अधिकारी बनेगा, समाज में जाएगा, तो आउटर मंगल देखा जाता है। कोई रेखा माइंड लाइन से निकल कर अगर यहाँ तक पहुँच जाती है तो यहाँ पर भी कुछ छोटे से ऑफशूट मैं देख पा रहा हूँ। तो इस प्रकार का ये योग बढ़ा देती है। व्यक्ति ऊर्जा से भरपूर हो जाता है और सामाजिक मान्यता प्रतिष्ठा को प्राप्त करता है। ऐसा व्यक्ति जिनका आउटर मंगल बहुत अच्छा होता है, उनकी बातें आज्ञापरक होती हैं। समाज में लोग उनकी बातों के पीछे चलते हैं, मानते हैं उनको। तो ये सॉलिड है। ये एक तरीके का सरकारी स्टैंप है कि आपको योग मिल गया तो ये आउटर मंगल बता देते हैं, अच्छे बने हैं, सरकारी स्टैंप जैसा काम होता है। चंद्रमा, चंद्रमा तो हमने देख ही लिया है। इस प्रकार का कर्व अगर चंद्रमा पे होता है तो व्यक्ति को सबसे पहले तो खूबसूरत बनाता है, ऑपोजिट सेक्स से और लाभ की स्थिति में बनाता है। चाहे आप पार्टनरशिप कर लीजिए कि ऑपोजिट सेक्स में किसी भी तरीके का, बिजनेस का हो, सामाजिक पदार्पण का हो, किसी और योग संगठन का हो, लाभ देता है। और इस प्रकार का जो ब्लॉग बना हुआ है मित्रों, ये तो पहले ही मैं बता चुका हूँ, ये बहुत योगकारी है।
हाँ, चंद्रमा के अगर बहुत नीचे की तरफ देखते हैं तो कुछ डिस्टरबेंस है, लेकिन हम उसको बहुत माइन्यूट मानेंगे और इसमें उपाय की ज़रूरत नहीं है। ये थोड़ी सी ब्लैक लाइन से दौड़ रही है, यहाँ से भी उठ रही है, लेकिन चंद्रमा का स्वरूप बहुत अच्छा, दर्शन कर लीजिए। इस तरीके के चंद्रमा होने ही चाहिए। ऐसे जातकों का मन बहुत अच्छा होता है। शनि की जो पर्वत है, देखिए दबा हुआ है। अब शनि पर जो लाइन होती है भाग्य की, कितनी सारी लाइन है, मल्टी सोर्सेज से इनकम मिलेगी इनको, ज़मीन जायदाद से भी मिलेगी और, और नौकरी अगर इनकी लग जाती है तो भी मिलेगी। अब इतनी सारी लाइनें बनी हैं शनि के पर्वत पर, अगर उंगली को देखें तो ऊपर यहाँ पर गड़बड़ हो गई है। अब ये गड़बड़ जो है वो नीचे उतरेगी। अभी मैंने बताया इतने अच्छे योग लाइन बनी हुई है, लेकिन ऊपर गड़बड़ है तो नीचे फिर हम गहनता में खोजेंगे। पारिवारिक जिम्मेदारी का निर्वाह वगैरह सब बहुत अच्छा हो जाएगा। इनकम और प्रबंधन जो है फैमिली का वो भी बहुत अच्छा है, दिख रहा है इनके हाथ में, ये भी होता रहेगा, चिंता की बात नहीं है। शनि पर्वत पर आप ख्यास ख्याल से देखिए, खास ध्यान से देखिए मित्रों, ये हो गया वक्री, सारी लाइनें कट गई। अब शनि अगर वक्री है, क्यों वक्री है? क्योंकि यहाँ से भी ये गड़बड़ है, नीचे वक्री वक्री पहुँचे हुए हैं। इनका हाथ में एक विष्णु सिंबल बन रहा है, वो भी हार्ट लाइन को हम देख लेते हैं। हार्ट लाइन ठीक चल रही है, थोड़ी बहुत परेशानियां जीवन में हैं, लेकिन इस प्रकार हार्ट लाइन टूटना नहीं चाहिए। यहाँ पे देखिए ये लाइन यहाँ टूट गई है सूर्य के पर्वत के नीचे। लगभग ये एज होती है पचपन छप्पन साल के आसपास, तो ये आघात दे जाती है। इसकी भी रेमेडी करते हैं, और रेमेडी क्या है, एक महा रेमेडी मैं दूंगा जो मुझे अभी समझ में आ रहा है। थोड़ा सा मंगल का और परीक्षण कर लें। अब ये लाइन चली है आगे और आगे जाके इसने विष्णु सिंबल बनाया है। यहाँ पे ये एक विष्णु सिंबल है, ख़राब हो गया है विष्णु सिंबल। ये विष्णु सिंबल ख़राब क्यों होता है, इसके लिए हमें चलना पड़ेगा। सो शनि अभी पीड़ित अवस्था में है, शनि दबे हुए हैं, सूर्य को अपनी तरफ खींच रखा है, इस प्रकार का ये लंप बना है, ये फ्रस्ट्रेशन देता है जीवन में। ये सफलता हम जब मेहनत करते हैं तो उसी अनुपात में हमें नहीं मिलती है। और सेक्स संबंधी जो हम कह लें उस भाव में कमी को भी ये करवा देता है। पति पत्नी में वाद विवाद होते हैं क्योंकि सूर्य डिसलोकेट हो जाता है। जब शनि यहाँ दबेंगे तो गुरु को भी पकड़ेंगे ही पकड़ेंगे। तो आइए गुरु को देखते हैं। गुरु का पर्वत बैलेंस्ड अवस्था में है, थोड़ा सा इस तरफ शिफ्ट हो गया है, ज़्यादा नहीं, लेकिन गुरु एक बहुत अच्छी पोजीशन इनकी बहुत अच्छी बनी हुई है। थोड़ा सा देख तो रहे हैं वो शनि की तरफ। देखिए मैं एक बार बना के बताता हूँ। एक्चुअल गुरु यहाँ हैं इनके, और होने कहाँ चाहिए? होने यहाँ चाहिए इस प्रकार। तो ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन शनि दबेंगे तो गुरु को खींचेंगे। जब गुरु दबेंगे, शनि की तरफ खिंचा जाएंगे, तो गुरु अपने गुरुत्व को फिर उसमें कमी आएगी और उसमें रस्टिंग भी होगी। एक अच्छे ब्लॉक्स मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ पर हैं, थोड़े छोटे हैं लेकिन हैं, मेहंदी लगी है हाथों में, थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा। इस प्रकार ये जो दो लाइनें निकल के आप देख रहे हैं जो जा रही हैं मंगल के पर्वत से और और ये शनि पर्वत पर पहुंच रही है, तो मंगल की जो शक्तियां हैं नकारात्मक वो शनि तरफ शनि पर्वत की तरफ बढ़ रही हैं और इनका एक ही टारगेट होता है कि विष्णु सिंबल को का, काट देना। विष्णु सिंबल कट गया, अब उसमें रेस्टिंग हो गई है, विष्णु सिंबल का प्रभाव ख़त्म हो गया है। साथ में ये जो वक्री रेखा है शनि भगवान के पर्वत पर दौड़ रही है, यहीं पे आप देखिए यहाँ पर एक यव भी पड़ गया है और फिर ये वक्री रेखा चली है, तो ये रेखा को मिटाना है। साथ में मंगल पे, मंगल से जो दो चीज़ें आ रही हैं, इसने गुरु को ख़राब कर दिया है। देखिए गुरु का इस प्रकार, देखिए एक लाइन मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप थोड़ा गौर से समझिएगा उसको। इस प्रकार मंगल से कोई लाइन निकल, निक, निकले, ये आप देख रहे हैं, इस प्रकार निकले और बेस लाइन को काट दें गुरु की, तो गुरु को ये वक्री अवस्था में दिखाता है कुंडली में। कुंडली में अगर गुरु वक्री है तो इस हिसाब से होगा ही होगा, ये लाइन होगी ही होगी। अब इस लाइन में क्या होता है, लाइट होती है, ये लाइन डार्क नहीं होती है, लेकिन जीवन भर बनी रहती है। व्यक्ति अपने योग बल से इसे मिटा सकता है। कहाँ से निकल रही है? मंगल के पर्वत से। मंगल का पर्वत इनका खतरनाक हो गया है। अगर हम देखें ऊपर की तरफ से, हमें देखने से पता लग जाता है कि वाकई कुछ नकारात्मक चल रहा है। जी हाँ, चल रहा है। ये देखिए, ये लाइन टूट गई है, यहाँ पे यव पड़ा हुआ है, यहाँ पे कुछ काला सा है, ये मेहंदी हो सकती है, जो चलिए इसको हम छोड़ देते हैं, लेकिन ये गड़बड़ काम दिख रहा है। पति पत्नी में जो सामंजस्य है वो बढ़िया रहेगा, स्त्री विवाहिता हैं और संतान पक्ष से भी इनको अच्छा लाभ मिलेगा, ये लाइनें बता रही हैं। गुरु पर्वत की जो मिड लाइन होती है वो अभी भी ठीक ठाक अवस्था में है, चल रही है, तो ये हम कह सकते हैं कि अभी गुरु उतने ख़राब नहीं हुए हैं।
गुरु पे काम तो करना पड़ेगा, गुरु पे मंगल की मार है, शनि वक्री है, सूर्य राहु के पास फंसे हुए हैं, बुद्धि पे ग्रहण लगा हुआ है, आउटर मंगल इनको स्टैंप लगा रहा है कि सर्विस इनको मिल जाएगी, चंद्रमा इनके साथ में है। अब एक भाव मैं आपको बहुत अच्छा दिखाता हूँ जो पीसी, पीसीएस और आईएएस के जनरल विवरण में नहीं आता है, लेकिन इस हथेली में है वो। इस हथेली में माइंड लाइन चली है मंगल के पर्वत से, और जब भी वो माइंड लाइन का स्पर्श कर लेती है, यव बना लेती है, लेकिन चलिए चलती है इस प्रकार की। अगर माइंड लाइन जब मंगल से चलेगी तो दिमाग में गर्मी हमेशा रहेगी। व्यक्ति तर्क की शक्ति से ज़्यादा जोर देने की शक्ति से अपने वाक्यों को कहेगा। तो जहाँ हमको तर्क लगाना है वहाँ वो दम लगाएगा। आगे बढ़ती है माइंड लाइन, और आगे जाकर देखिए मित्रों, यहाँ पर एक स्टार का फॉर्मेशन है लाइन के ऊपर। एक बार मैं हटाता हूँ, ये हटाया और ये पुनः बनाया, एक स्टार का फॉर्मेशन आ रहा है। ये तो सबसे उत्तम स्थिति है। अपने माइंड की, अपने मस्तिष्क की शक्तियाँ जो भगवान ने दी है, इनको पहचानने का समय है। ये स्टार बहुत दिव्य होता है मित्रों, माइंड लाइन पे बन जाए तो कलम की ताकत आपको मिल जाती है। शनि भगवान देखिए इतनी सारी लाइनों से दे रहे हैं आपको धन, लेकिन हुआ क्या है, एक बकरी ने पूरा धन काट दिया है, ऊपर का प्रथम पूर्वा भी खोल दिया है, तो प्रॉब्लम है। चलिए केतु को देख लेते हैं। केतु का पर्वत एक स्क्वायर बना हुआ है और ये रस्टिंग में चला गया है, थोड़ा सा ख़राब हो रहा है, काला पड़ रहा है, इसे भी बचाना है क्योंकि केतु ख़राब हुए तो माइंड ये मणिबंध की पहली रेखा भी ख़राब हो जाएगी। तो इनका व्यक्तित्व कैसा है? अच्छा व्यक्तित्व है, पूरी लाइन स्पष्ट बनी हुई है, ता उम्र इनके पास अच्छा व्यक्तित्व की ये स्वामिनी रहेंगी। दूसरा, क्या इनके पास धन रहेगा? तो धन की रेखा भी चली है ठीक, अब लेकिन यहाँ से गड़बड़ हो रही है कुछ, और यही इनकी सत्ताईस अट्ठाईस की एज है। लक लाइन पे भी मैंने बताया बताया आपको कि यहाँ पे अट्ठाईस में इनको राहु की मार है। मैंने आप इनको जीवन रेखा पे भी बताया कि मार है, जीवन रेखा 28 के आसपास मार है, और यहाँ से जीवन रेखा नीचे केतु के पर्वत पे ऑलमोस्ट जाके टच हो रही है। तो ये तो सबसे अच्छी अवस्था होती है, केतु से अगर जीवन की रेखा जुड़ जाती है तो हमें नजराने, सौगातें ये मिलती रहती हैं।
व्यक्ति मन से भी सुंदर होता है और तन से भी सुंदर होता है। दूसरी लाइन की मैं बात कर रहा था तो यहाँ पर इनका धन फंसेगा। अभी मैं इनका मनी ट्रायंगल भी देख लेता हूँ। ये सब इस पर ठीक ठाक करना पड़ेगा। दूसरा जो देखिए, एक चिकित्सीय विज्ञान में भी, मेडिकल पाल्मिस्ट्री में भी इस प्रकार अगर देखिए उठ गया, नस उठ गई तो भी ये गड़बड़ को गड़बड़ दिखाती है। इस प्रकार नस, नसों का उठना अच्छा नहीं कहा गया है। यहाँ पर देखिए स्वेलिंग है, धन के क्षेत्र में स्वेलिंग है। थोड़ा सा और ही समझिए, यही रेखा, ये रेखा माफ़ कीजिए, इसके चमड़ी के चमड़ी के अंदर जो हमारी नस होती है, ये क्या है? ये है हाथ में खून भेजने वाली नस। कभी-कभी उत्साह में आपने सुना होगा लोग यही नस काट लेते हैं। तो ये नस से हमारा खून हथेली में जाता है और आप ये देख रहे हैं, ये जा रहा है, ये नीचे इस तरफ जाती है, शुक्र, ये शुक्र के पर्वत की तरफ जाती है पहले नस, और फिर यहाँ से संचार हमारा रुधिर का संचार इस प्रकार हाथ में होता है। तीसरी लाइन जो इनके विवाह की है वो कमज़ोर अवस्था में है। ये यहाँ पर है, थोड़ी सी है, लेकिन नहीं, हम इसे देखिए स्टार्ट में तो दिखती है और फिर इसमें कमी पड़ती है। तो वैवाहिक स्थितियाँ जो है इसमें यव भी पड़े हुए हैं, वीक है। पत्नी में और पति में ज़रूर तू तू मैं में ये दैनिक विषय होता ही है। दूसरी लाइन उधर ख़राब है तो मैं यहाँ देख लूँ इनका मनी का ट्रायंगल। मनी का ट्रायंगल ये इनकी बुद्धि रेखा है। अब बुद्धि रेखा देखिए यहाँ से निकलती है, पीछे से निकली है और यहाँ से आगे बढ़ रही है। ये उपक्रम और संगठन को भी बताती है, व्यापारिक सफलता को भी बताती है। लाइन की स्थिति यहाँ से गड़बड़ है, काली है। इसमें भी दो चीज़ें देखनी पड़ती है। यदि नीचे से मोटी हो और ऊपर से पतली हो तो योगकारी है, और अगर ऊपर से मोटी हो नीचे से पतली हो तो ये घातक होती है। तो इनके हाथ में बहुत अच्छी बनी हुई है, वो नीचे से थोड़ी सी मोटी हो गई है। हाँ, ट्रायंगल उतना अच्छा ये नहीं बना पा रही हैं। मनी का ट्रायंगल यहाँ से थोड़ा सा खुला हुआ है, ट्रायंगल बड़ा बना हुआ है, तो एक बड़ा धन आने की पूरी उम्मीद है। सरकारी नौकरी का मैं अगर इस हाथ में एनालिसिस करके बोलूं तो पूरे पूरे चांसेस हैं कि ये सरकारी नौकर बन सकती हैं। जो चीज़ें चाहिए अंगूठे में और इनका देख लें क्या इनको अधिकार मिलेगा। अंगूठे का निचला भाग भी बता रहा है कि इनको ये अधिकार, संपन्नता जीवन में रहेगी, सारे अधिकार मिलेंगे। बॉडी में हार, हार्मोन्स का सिस्टम भी अच्छा रहेगा। लेकिन ये वाली जो लाइन है शुक्र पर्वत की, ये गड़बड़ है, इसने थोड़ा गड़बड़ करेगी। ये हमारे वैवाहिक जीवन में भी तनाव ले आती है।
लॉजिक थिंकिंग बहुत अच्छी है इनकी, थोड़ा सा यहाँ पे मार्क ज़रूर है लेकिन अच्छा लॉजिक, लॉजिकल दिमाग है इनका, एप्टीट्यूड अच्छा है, बुधा आई बनने वा बन रहा है, ऊपर से अंगूठा मंडलाकार है, तो इच्छा शक्ति इनकी बेजोड़ रहेगी। अब अगर हम शुक्र का पर्वत को एक बार और देख लें, शुक्र का पर्वत इनको सारी कैपेसिटी और क्षमताएं दे रहा है कि आगे ये अधिकारी बन सकते हैं। इस प्रकार यहाँ पे जो कंफर्ट लाइन है हमारी वो भी अच्छी चली है, तो शुक्र इनके बहुत अच्छे हैं। इस प्रकार शुक्र निकल जाते हैं जब बाहर कर्व में, तब तो व्यक्ति को क्या नहीं कर देते हैं। ये तो उच्च जीवन शक्ति, उच्च जीवन शैली प्रदान करते हैं। मंगल के पर्वत पे एक बार पुनः चलते हैं और थोड़ा सा यहाँ समझते हैं। अब ये हथेली को यदि आप ऊपर से देख रहे हैं तो ये पर्वत देखिए उठा हुआ, ये पर्वत उठा हुआ है, ये भी उठा हुआ है, और मंगल थोड़े ज़्यादा उठे हुए दिख रहे हैं यहाँ से। थोड़ा सा बारीक एनालिसिस कर लेते हैं इसका। मंगल के पर्वत पे सबसे पहले मंगल लाइन देख लेते हैं। जी हाँ, मंगल लाइन है, सपोर्ट सिस्टम इनका अच्छा है, प्रॉपर्टियाँ भी इनकी बनेगी, यहाँ अच्छे ब्लॉक्स बने हुए हैं, जीवन में अपने प्रॉपर्टी बना पाएंगी। मंगल पे ट्रायंगल बना हुआ है, ये बहुत अच्छा योग देता है। ऐसे लोग मंदिरों का निर्माण करवा देते हैं अपने जीवन में, तो एक ये भी बहुत अच्छा काम दिख रहा है। मंगल पे जो नकारात्मक लाइन मुझे दिख रही है, ये डार्क लाइन, ये गड़बड़ लाइन है। अब इस लाइन को समझिए, ये सब कर्म की रेखाएं होती हैं मंगल पे, और अगर बाहर निकल जाए तो राहु की लाइन बन जाती है। वापस पुनः अपने मुख्य मुद्दे पर आते हैं। ये लाइन चली है, इसने यहाँ यव बना लिया है। इस प्रकार मंगल के पर्वत पर जैसे ही यव बनता है तो ये यव नहीं होके ज्वालामुखी होते हैं। ये तिल यही बता रहा है। और तिल कहाँ पे है? इस काली लाइन के जस्ट पास में ही है, इसकी जड़ में बैठा हुआ है। ये तिल सबसे ज़्यादा दिक्कत देगा। तो मंगल इनके गड़बड़ हैं, कुंडली इनके पास है नहीं, तो मंगली हो जाने का 90% से ज़्यादा अंदेशा है कि ये मंगली हैं। और ये जो दो लाइन निकली है जिसने विष्णु सिंबल का सत्यानाश किया है, ये बहुत घातक लाइन है। मंगल ने दिखा दिया है क्योंकि ये यहाँ पे तिल बना और ये दो जगह यव बने, तो मंगल ने अपनी नकारात्मक शक्तियाँ फेंक दी है। अब इस हथेली को काफ़ी जगह से डिस्टेबलाइज किया है, अब इसका एक उपाय ज़रूर इनको करना चाहिए, वो है उज्जैन में मंगलनाथ मंदिर में मंगल भगवान की जो शांति है और निवारण के लिए पूजा होती है, भात पूजा, वो करवा लेना चाहिए। मंगल ने इनको काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। इस और मित्रों, सफलता के लिए क्या होता है, दो दो भगवानों की ज़रूरत हमें पड़ती ही पड़ती है। एक यहाँ पे हनुमान जी की, मंगल की और शनि भगवान की। अगर व्यक्ति हनुमान जी के मंदिर जाता रहता है, बचपन बचपन से ये रोग बच्चों को लगा देना चाहिए, हनुमान जी और शनि भगवान, ये तो पूजना ही है। तो मंगल का एक महा उपाय मैंने इसमें दिया है, हाथ इनका बहुत तगड़ा है। अगर ये मंगल की पूजा करा लेती हैं तो जो मैंने कमियां बताई हैं वो तत्काल दूर होंगी, आगे मार्ग बनेगा, सफलता निश्चित होगी और जीवन में, वैवाहिक जीवन में भी अच्छे कदम ताल हो पाएंगे। एनालिसिस पसंद आ, आया मित्रों आपको, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, श्री गणेश करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।